Hello guys, welcome to Medha IAS Haldwani YouTube channel. So guys, आज हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं उत्तराखंड का ज्योग्राफी का पार्ट। तो गाइज इसमें आज हम बेसिक बात करेंगे पहले उत्तराखंड के परिचय से रिलेटेड जो भी क्वेश्चन होंगे जो हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट हैं तो उन्हें हम कवर करेंगे। इसके अलावा गाइज आप अगर हमारे चैनल पर नए हैं और आप प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी करें, सभी विषयों को अगर आपको पढ़ना है तो आप Medha IAS Haldwani YouTube channel की आप प्लेलिस्ट में चले जाइए, वहाँ पर आपको सभी सब्जेक्टों का जो है आपको प्लेलिस्ट क्रिएट किया हुआ मिलेगा और सीरियल वाइज वहाँ पर वीडियो लेक्चर आपको मिलेंगे, तो आप वहाँ पर जाके विजिट करके अपनी तैयारी कर सकते हैं और अच्छे से नोट्स को ज़रूर बनाएं, ठीक है। तो उत्तराखंड परिचय एंड जो उत्तराखंड एंड इंट्रोडक्शन है, यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं गाइज, बेसिक से क्वेश्चन हमारे एग्जाम में पूछे जाते हैं तो याद रखना है। चलिए बात करते हैं जो उत्तराखंड है, ये उत्तराखंड जो नाम दिया गया एक जनवरी 2007 को उत्तरांचल से उत्तराखंड ये नाम दिया गया था। हालांकि जो गठन है उत्तरांचल उत्तरांचल का, ये 9 नवंबर 2000 को गठन ऑलरेडी हो चुका था और सत्ताईसवां राज्य था भारत का, हिमालयी राज्य के क्रम में ये ग्यारहवें नंबर का राज्य था। लेकिन उत्तराखंड जो नाम दिया गया है ये 1 जनवरी 2007 को उत्तरांचल से उत्तराखंड इसे नाम दिया गया था। थोड़ा सा और आगे बात करते हैं, 1 अगस्त 2000 को यूपी रिफॉर्म बिल जो है लोकसभा में पारित हुआ। 10 अगस्त 2000 को ये राज्यसभा में भी पारित हो गया और 28 अगस्त 2000 को जो है कोचेरिल रमन नारायण, श्री के आर नारायण जो तत्कालीन राष्ट्रपति थे, उन्होंने इस पर सहमति व्यक्त की और इस तरीके से विधेयक यूपी रिफॉर्म बिल पारित हो गया और सत्ताईसवें राज्य के रूप में उत्तराखंड का गठन हो गया। हिमालयी क्रम के राज्य में ये ग्यारहवें नंबर का राज्य है। पहले जो गवर्नर हैं उत्तराखंड के ये हैं सुरजीत सिंह बरनाला, वर्तमान में हैं बेबी रानी मौर्य, ये हैं सातवें नंबर की। पहले हैं सुरजीत सिंह बरनाला। और पहली जो महिला पहली जो महिला राज्यपाल हैं ये रही हैं मार्गेट मार्गरेट अल्वा, ठीक है ना। पहली महिला राज्यपाल जो है मार्गरेट अल्वा हैं। पहले जो मुख्यमंत्री हैं गाइज ये हैं नित्यानंद स्वामी। वर्तमान में मुख्यमंत्री जो हैं गाइज यहाँ पर आप त्रिवेंद्र सिंह रावत की जगह आप कर लीजिएगा तीरथ सिंह रावत हो गए हैं, ठीक है। अभी जो है मुख्यमंत्रियों का एक अलग से वीडियो लेक्चर हम लोग लेके आएंगे मुख्यमंत्री और राज्यपाल का, तो वहाँ पर अच्छे से चीज़ें क्लियर कर लेंगे। जो पहले मुख्य न्यायाधीश हैं ये थे जगदीश सॉरी जस्टिस अशोक अभेंद्र देसाई। वर्तमान में जो है गाइज रमेश रंगनाथन हैं, ये भी चेंज हो गए हैं। तो गाइज ये जो वर्तमान वाले हैं आपको करना क्या है, एग्ज़ाम में देने से पहले जो है आप लोगों को ये वर्तमान वाला एक बार चेक ज़रूर कर लेना है। इसके अलावा ठीक है, तो वर्तमान वाले को आपको एक बार चेक ज़रूर कर लेना है। इसके अलावा जो गाइज आगे हम बात करने वाले हैं, जो उत्तराखंड के प्रथम यूकेपीएससी यानी कि उत्तराखंड पब्लिक सर्विस कमीशन के अध्यक्ष रहे हैं, ये रहे हैं एनपी नवानी, वर्तमान में है आनंद सिंह रावत। गाइज बार बार बताया जा रहा है वर्तमान वाले को आपको रीचेक ज़रूर करना है एग्ज़ाम में। एग्ज़ाम अगर आपका पास होता है तो उससे पहले जो है आपको एक रीचेक ज़रूर कर लेना है, ठीक है। उत्तराखंड के जो प्रथम सूचना आयुक्त थे ये थे आरपी टोलिया और वर्तमान में है गए शत्रुघ्न सिंह, वर्तमान में शत्रुघ्न सिंह हैं। तो आप जो है इसको मेंशन कर लेना, वर्तमान में कौन से हैं, तो शत्रुघ्न सिंह वर्तमान में उत्तराखंड के सूचना आयुक्त हैं। प्रथम विधानसभा अध्यक्ष जो अंतरिम विधानसभा थी इसके जो अध्यक्ष थे ये थे प्रकाश पंत, ये भाजपा से बिलोंग करते थे। प्रथम निर्वाचित विधानसभा अध्यक्ष जो हैं यशपाल आर्य। अंतरिम मतलब जब नौ नवंबर 2000 को उत्तरांचल का गठन हुआ तो बीजेपी की सरकार थी उधर यूपी में, तो वही जो है यहाँ पर जो भाग किया गया, पार्टीशन किया गया, उसमें बहुमत इनको था, तो इसलिए अंतरिम जब निर्वाचन हुआ दोबारा उत्तराखंड बनने के बाद, उत्तरांचल बनने के बाद, तो पहले यशपाल आर्य हैं। वर्तमान में प्रेमचंद अग्रवाल अध्यक्ष हैं, उपाध्यक्ष हैं रघुनाथ सिंह चौहान, ठीक है ना, अल्मोड़ा से बिलोंग करते हैं रघुनाथ सिंह चौहान, ठीक है। अच्छा गाइस, प्रथम जो यहाँ पर विधानसभा अध्यक्ष हो गए, प्रथम जो महाअधिवक्ता है गाइज ये यहाँ पर हो रहा है मेहरमान सिंह नेगी। तो गाइज मेहरमान सिंह नेगी को आप यहाँ पर कर लीजिएगा कट, ये होंगे मेहरमान सिंह नेगी दूसरे। पहले जो है याद रखिएगा, पहले इसमें आएंगे एलपी नैथानी, पहले महाधिवक्ता हैं, एक दिसंबर 2000 से 5 अप्रैल 2002 तक के पहले होंगे एलपी नैथानी। गाइज मेंशन कर लेना एलपी नैथानी, ठीक है। तो एलपी नैथानी जो हैं ये हैं एक दिसंबर 2002 से 5 अप्रैल 2002 तक, और सेकंड में जो है 2002 से 7 तक में मेहरमान सिंह नेगी हैं, ठीक है ना। जो वर्तमान में अधिवक्ता हैं ये हैं सूर्य नारायण बाबुलकर, 31 मार्च 2017 से ये अभी वर्तमान तक बने हुए हैं। वर्तमान में सूर्य नारायण बाबुलकर 31 मार्च 2017 से अभी तक बने हुए हैं। प्रथम जो लोकायुक्त हैं न्यायमूर्ति सैयद हैदर अब्बास रजा जो हैं ये हैं एक नवंबर 2011 को बीसी खंडूरी तब जो है सीएम थे गाइस, तो तब ये लोकायुक्त बना था, तो ये न्यायमूर्ति जो है इसके सैयद हैदर अब्बास खान अब्बास रजा जो थे इसमें नियुक्त हुए थे।
आगे बात करते हैं विधानमंडल की। तो गाइज विधानमंडल है एक सदनात्मक, यानी कि यहाँ पर खाली विधानसभा है, विधान परिषद नहीं है, केवल सात राज्य में विधान परिषद है। विधानसभा भवन बात करें तो दो हैं, देहरादून और गैरसैंण। इसके अलावा महाराष्ट्र और जम्मू कश्मीर दो ऐसे राज्य हैं जिनके दो दो विधानसभा हैं। इसमें शामिल कौन सा है? उत्तराखंड भी इसमें शामिल है। इसके अलावा जो गाइज जो अंतरिम विधानसभा का गठन हुआ था, इसमें टोटल जो है तीस एमएलए थी। जब हमने बताया प्रकाश पंत इधर विधानसभा अध्यक्ष थे, तो इस समय जो है ना तीस एमएलए थे टोटल, ठीक है ना। अंतरिम विधानसभा का जो गठन हुआ था ये हुआ था नौ नवंबर दो हज़ार को, ठीक है। अच्छा, उत्तराखंड विधानसभा ने अपनी वेबसाइट जो है पॉइंट मेंशन कर लेना आप, चार मई 2001 को जो है प्रारंभ किया और देश में पहला राज्य था जिसने अपनी वेबसाइट बनाई थी। सर्वप्रथम राज्य में विधानसभा सीटों का परिसीमन जो है उत्तराखंड में ये हुआ था पाँच नवंबर 2021 को, पाँच नवंबर सॉरी हाँ पाँच नवंबर 2001 को गाइज, पाँच नवंबर 2001 को जो है ये परिसीमन हुआ था। परिसीमन वाला क्या चीज़ है इसे हम बताएंगे पॉलिटी के सेशन में। अगला है राज्य गठन के बाद प्रथम जो महिला सांसद रही हैं ये है माला राज लक्ष्मी शाह, ठीक है ना, माला राज लक्ष्मी शाह हैं। और इसके अलावा गाइज जो राज्य में प्रथम विधानसभा चुनाव हुए थे ये हुए थे चौदह फरवरी 2002 को हुए थे, ठीक है ना। जो वेबसाइट है उत्तराखंड विधानसभा की W W W dot Uttarakhand dot O R G, ये जो है यहाँ का विधानसभा का वेबसाइट था और पहला राज्य था जिसने अपनी विधानसभा वेबसाइट को बनाया था। तो गाइज ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से और ये जो है ना बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है। आगे अब बात करते हैं गाइज कुल विधानसभा सीटें हैं उत्तराखंड में, तो सेवेंटी तो हैं प्लस एक जो है मनोनीत जो राज्यपाल करता है तो वो है, टोटल होते हैं इकहत्तर। वर्तमान में जो मनोनीत सदस्य हैं ये हैं George Ivan Gregory Man. George Ivan Gregory Man जो है वर्तमान में जो हैं विधानसभा में मनोनीत सदस्य हैं, जो कि राज्यपाल द्वारा ये मनोनीत किया जाता है विधानसभा में एक, और राष्ट्रपति राज्यसभा में बारह सदस्यों को और लोकसभा में दो सदस्यों को मनोनीत करता है, जो कि आंग्ल भारतीय समुदाय से होते हैं, ठीक है ना। तो अभी तक जो विधानसभा सीटें हैं ना गाइज, इनका जो परिसीमन हुआ है पाँच नवंबर 2001 को पहला हुआ, दूसरा फरवरी 2008 में हुआ है। इसके अलावा जो है एग्जाम में क्वेश्चन बनता है कि कुल विधानसभा सीटें कितनी हैं। अगर आपको वहाँ पर 71 अगर ऑप्शन मिलता है तो आपको 71 करना है, अगर खाली निर्वाचित की बात करता है देन 70 आपको करना है, कुल अगर बात करता है तो 71, ठीक है।
अच्छा, इसके अलावा जो ये सेवेंटी हैं, एक तो मनोनीत हो गए हैं, तो सेवेंटी में से जो पंद्रह सीटें हैं ये रिजर्व रखी गई हैं, जो एससी अनुसूचित जाति के लिए तेरह और अनुसूचित जनजाति एसटी शेड्यूल ट्राइब के लिए दो सीटें रिजर्व हैं। तो गाइस जो एससी है इसमें हरिद्वार में सर्वाधिक सीटें रिजर्व हैं तीन, उधम सिंह नगर में एक, देहरादून में एक, उत्तरकाशी में एक, Almora A for Almora, B for Bageshwar, P for Pithoragarh, T for Tehri, P for Pauri, N for Nainital और चमोली, एक एक सीटें यहाँ पर हैं। तो गाइज याद रखना ये टोटल तेरह एससी के लिए सीटें रिजर्व हैं और एसटी के लिए टोटल दो सीटें हैं। ये हैं अनुसूचित जनजाति के लिए चकराता देहरादून और नानक मत्ता उधम सिंह नगर, ये दो सीटें यहाँ पर रिजर्व करके रखी गई हैं अनुसूचित जनजाति के लिए, ठीक है। आगे जो है सर्वाधिक विधानसभा सीटें वाला जिला तो ये है गाइज हरिद्वार। हरिद्वार में जो है सर्वाधिक विधानसभा सीटें हैं, ठीक है। सबसे कम विधानसभा सीटें वाला जिला तो गाइज बागेश्वर, रुद्रप्रयाग और चंपावत, यहाँ पर दो दो विधानसभा सीटें हैं। तो याद रखना सबसे कम वाले तीन जिले बागेश्वर, रुद्रप्रयाग और चंपावत। इसके अलावा गाइज राज्य में जो जीएसटी पारित हुआ था, ये जीएसटी जो है सात दिसंबर 2017 को हुआ था, इसे आगे भी हम पढ़ेंगे तो याद रखना। इसके अलावा जो लोकसभा सीटें हैं ये भी इम्पोर्टेंट है, तो पांच लोकसभा सीटें हैं, नैनीताल, अल्मोड़ा, हरिद्वार, पौड़ी और टिहरी गढ़वाल, ठीक है। तो ये जो लोकसभा सीटें हैं ये टोटल हैं कितनी, पाँच। अब सत्तर विधानसभा सीटें तो एन एवरेज आप बोल सकते हैं कि एक लोकसभा सीट में कितनी विधानसभा या विधानसभा आ रही है, तो लगभग लगभग इसमें चौदह का आप अनुमान लगा सकते हैं। चौदह गुणा पाँच करेंगे तो सत्तर सीटें ऐसे हो जाएंगी, क्योंकि निर्वाचन होता है तो इसलिए। जो नैनीताल है ना, नैनीताल के अंतर्गत जो है उधम सिंह नगर जिला भी आएगा। टोटल चौदह विधानसभा सीटें इसके अंतर्गत आती हैं, ये आप मान लीजिए। अल्मोड़ा जो लोकसभा सीट है, अल्मोड़ा लोकसभा सीट में अल्मोड़ा, बागेश्वर, पिथौरागढ़, चंपावत, ये चार जिले इसके अंतर्गत आते हैं। और इसमें जो है एससी हेतु ये सीट जो है अनुसूचित जाति हेतु ये सीट को रिजर्व किया गया है। यहाँ ध्यान देना है कि यहाँ पर एसटी के लिए शेड्यूल ट्राइब यानी कि अनुसूचित जनजाति के लिए लोकसभा में कोई भी सीट रिजर्व नहीं है, केवल एससी के लिए है। अगर विधानसभा सीटों में बात करेंगे एसटी के लिए दो हैं और एससी के लिए तेरह हैं, ठीक है, यहाँ कन्फ्यूजन नहीं करना है। अगला जो है आएगा हरिद्वार। तो हरिद्वार जो है क्षेत्रफल में छोटा और जनसंख्या में सबसे बड़ा है लोकसभा सीट, ठीक है। अगला आएगा पौड़ी। तो गाइस जो जो पौड़ी है ना, इसमें क्षेत्रफल में सबसे जो है क्षेत्रफल में सबसे बड़ा और जनसंख्या में सबसे कम है, यानी कि यहाँ पर क्षेत्रफल ज़्यादा है और जनसंख्या कम है, पॉपुलेशन। जो पौड़ी विधानसभा सीट है इसके अंतर्गत पौड़ी, रुद्रप्रयाग और चमोली ये तीन जिले इसके अंतर्गत आते हैं। इसके अलावा गढ़वाल और कुमाऊं में बटी जो एकमात्र लोकसभा सीट है ना, वो सीट जो है इसमें आती है और वो है रामनगर सीट, ठीक है ना। रामनगर की जो सीट है वैसे विधानसभा सीट तो कुमाऊं के अधीन आती है, लेकिन वैसे जो रामनगर का कुछ जो विधानसभा सीट है, ये पौड़ी के अंतर्गत आता है, अगर लोकसभा सीट की बात करें। आगे है टिहरी गढ़वाल तो टिहरी जो सीट है, टिहरी सीट में टिहरी, देहरादून का कुछ हिस्सा और उत्तरकाशी, ठीक है। तो ये जो है आएगा आपका टिहरी में। इस तरीके से लोकसभा की पाँचों के पाँचों सीटें हमने कवर कर ली हैं। सबसे बड़ा अगर बात करें तो क्षेत्रफल में पौड़ी, जनसंख्या में सबसे कम पौड़ी और क्षेत्रफल में सबसे छोटा और जनसंख्या में सबसे बड़ा हरिद्वार लोकसभा सीट है। तो गाइज़ इसको आपको याद रखना है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो गाइज़ इसको आपको भूलना नहीं है, ये बहुत सारे पॉइंट इंपॉर्टेंट हैं जो आपको कलेक्शन यहाँ पर हमारे टीम द्वारा एक साथ मिल रहा है और वो भी यूट्यूब चैनल के माध्यम से बिल्कुल निःशुल्क, ठीक है। तो राज्यसभा सीटों की संख्या अब कितनी है? तीन। देखिए विधानसभा सीटें हैं सेवेंटी निर्वाचित, कुल है सेवेंटी वन। एक राज्यपाल मनोनीत करता है जो वर्तमान में मनोनीत सदस्य हैं sir George Ivan Gregory Mann हैं। और लोकसभा सीटें पाँच हैं, एससी के लिए तेरह विधानसभा सीटें आरक्षित हैं तो एसटी के लिए दो हैं। एससी के लिए एक लोकसभा सीट है अल्मोड़ा। इसके अलावा एसटी के लिए कोई भी लोकसभा सीट आरक्षित नहीं है, लेकिन एससी के लिए ज़रूर है, ठीक है। जो वर्तमान लोकसभा सदस्य हैं राज बब्बर, ठीक है, प्रदीप टमटा और अनिल बलूनी, ठीक है। तो टाइम पीरियड है चौदह मार्च 2015 से बीस में इनका पूरा हो चुका है। प्रदीप टमटा जो हैं सोलह से बाईस, अठारह से चौबीस में अनिल बलूनी है, ठीक है ना, तो याद रखना। आगे है उत्तराखंड मूल की प्रथम महिला राज्यसभा सदस्य, तो गाइस ये है मनोरमा शर्मा, ठीक है, तो याद रखना मनोरमा शर्मा जो है उत्तराखंड की पहली राज्यसभा सदस्य है। अच्छा, आगे है राजकीय भाषा, तो राज्य की दो राजकीय भाषाएं हैं, प्रथम है गाइस हिंदी, दूसरा है संस्कृत। जनवरी 2010 में इसे दूसरी राजकीय भाषा बनाया गया है। उत्तराखंड सरकार द्वारा राज्य प्रतीक चिन्हों का जो निर्धारण है ये वर्ष 2001 में किया गया है। अच्छा, राजकीय चिन्ह क्या है, तो गाइज इसको भी थोड़ा सा आपको याद रखना है। जो राजकीय चिन्ह है ये एक गोलाकार मुद्रा में तीन पर्वत चोटियाँ और उसके नीचे गंगा की चार लहरें अंकित की गई हैं। बीच में छोटी चोटी में बीच की जो चोटी है अशोक का लाट इसमें अंकित है और नीचे सत्यमेव जयते यहाँ पर लिखा गया है, ठीक है ना। और जो बीच की चोटी होगी ना, ये जो बीच की चोटी है ये अन्य चोटी से थोड़ा सा ऊपर उठी हुई होगी, ठीक है, बीच की चोटी अन्य चोटी से थोड़ा ऊंची होगी, तो ये पॉइंटों को आपको याद रखना है। इसके अलावा जो ये सत्यमेव जयते यहाँ पर लिखा गया है ना, ये सत्यमेव जयते जो शब्द है ये मुंडकोपनिषद से लिया गया है, मुंडकोपनिषद से इसको लिया गया है गाइज, तो इसको याद रखना है। मुंडकोपनिषद से सत्यमेव जयते जो शब्द यहाँ पर है इसको लिया गया है, ठीक है।
तो ये पॉइंट इंपॉर्टेंट हैं। राजकीय पशु जो है गाइस कस्तूरी मृग है, हिमालयन मस्क डियर भी इसे बोला जाता है। इसका जो वैज्ञानिक नाम है मास्कस काइसोगास्टर है। इसका रंग जो होता है भूरा भूरा होता है, ब्राउन, ठीक है ना। और कस्तूरी जो है केवल नर मादा से प्राप्त किया जाता है। कस्तूरी जो है ना केवल नर मादा से प्राप्त किया जाता है कस्तूरी, ठीक है। और ये जो है ना लगभग छत्तीस सौ मीटर से चौवालीस सौ मीटर यानी कि तीन हज़ार छः सौ मीटर से चार हज़ार चार सौ मीटर की ऊंचाई पर ये मिलते हैं। चिकित्सीय दृष्टि से एक हार्मोनल स्राव है ये, ठीक है, कस्तूरी मृग, ठीक है। आगे बात करेंगे, अब जो आएगा हमारा, ये बात करेंगे हम राजकीय पक्षी की, पशु की बात कर चुके हैं तो मोनाल, इसे हिमालय का मयूर भी बोला जाता है, हिमालय का मयूर, ठीक है ना। इसके अलावा जो है ये राजकीय पक्षी ना, ये हिमाचल प्रदेश का भी है और मोनाल जो है ना नेपाल का राष्ट्रीय पक्षी भी है। क्या है? नेपाल का राष्ट्रीय पक्षी है, हिमाचल का राज्य पक्षी भी है। इसका जो वैज्ञानिक नाम है ये है लोफोफोरस इम्पीजेनस। इसका जो प्रिय आहार है आलू जो है इसको बहुत फेवरेट है, इसका प्रिय जो है आलू है, ठीक है ना। तो याद रखना ये गाइस बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए इसको याद रखना। इसके अलावा जो नर जाति है मोनाल में इसको डाफिया बोला जाता है, ठीक है। नर जाति जो होगी उसे डाफिया बोला जाता है और मादा जाति को मोनाल बोला जाता है, ठीक है ना। तो याद रखना ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है। अगला जो पॉइंट आएगा राजकीय वृक्ष ये आएगा बुरांस। बुरांस जो है ये फरवरी से अप्रैल तक में खिलता है और ये सदाहरित वृक्ष है। इसका जो वैज्ञानिक नाम है ना रोडोडेंड्रॉन अर्बोरियम है। क्या है? रोडोडेंड्रॉन अर्बोरियम इसका वैज्ञानिक नाम है। जन अधिनियम उन्नीस सौ चौहत्तर के तहत संरक्षित वृक्ष इसे घोषित किया गया है। पॉइंट इंपोर्टेंट है, इसलिए याद रखना। आगे जो है अगला पॉइंट है हमारा राजकीय पुष्प। तो गाइस ये है ब्रह्म कमल या कौल पदम भी इसे बोला जाता है स्थानीय भाषा में। महाभारत में इसे सौगंधिक पुष्प बोला गया है। 24 प्रजातियाँ यहाँ पर हैं और विश्व में टोटल 410 प्रजातियाँ पाई जाती है, जिसमें से 24 हमारे उत्तराखंड में पाई जाती हैं। बात करें इसका वैज्ञानिक नाम की तो सोसूरिया सोसूरिया अब बेलेटा इसका वैज्ञानिक नाम है, ठीक है। इसकी जो लंबाई होती है लगभग 70 से 80 मीटर की लंबाई इसकी होती है, 70 से 80 मीटर की लंबाई इसकी होती है। सो गाइज ये ब्रह्म कमल की बात हो रही थी जो कि हमारा राजकीय क्या था, पुष्प था। अब बात करते हैं आगे उच्च न्यायालय की। तो गाइज नैनीताल उच्च न्यायालय है हमारा उत्तराखंड का, देश का बीसवां उच्च न्यायालय है। इस उच्च न्यायालय का डिज़ाइन जो है सर जो है निर्माण या डिज़ाइन जो है तैयार किया था सेंटोनी मैकडोनाल्ड द्वारा। ठीक है, इसकी जो स्थापना हुई 6 दिसंबर 2002 को हुई थी। इसकी जो पहले रजिस्ट्रार थे, उच्च न्यायालय के जो पहले रजिस्ट्रार थे वो जी सी एम रावत थे। कौन थे? तो जी सी एम रावत इसके जो हैं पहले जो हैं रजिस्ट्रार भी थे। अगर क्वेश्चन घुमा के आता है तो याद रखना, अदरवाइज डिज़ाइन किसने तैयार किया तो सर टोनी सर टोनी मैकडोनाल्ड ने किया था। आगे बात करते हैं गाइज मंडल की, तो अभी मंडल हैं दो, लेकिन जो तीसरा मंडल है इसकी घोषणा हुई थी 4 मार्च 2021 को, लेकिन अब जो है इस फैसले को वापस ले लिया गया है। तो ये करंट का क्वेश्चन बन सकता है, तो इसको हम याद रखेंगे और बाकी अच्छे से एक बार इसे हम वीडियो लेक्चर में कुमाऊं के मंडलों को कवर करेंगे, सॉरी उत्तराखंड के मंडलों को। अब तो दो ही रह गए हैं, ठीक है, कुमाऊं और गढ़वाल मंडल। कुमाऊं में छः ज़िले हैं और गढ़वाल में सात ज़िले हैं, लेकिन पहले ऐसा नहीं था, तीसरा मंडल था तो वहाँ पर चीज़ें थोड़ा सा अलग कर दी गई थी, ठीक है ना। गैरसैंण को भी मंडल बना दिया गया था, लेकिन अब फ़िलहाल इसको मंडल से हटा दिया गया है। तो गाइज कुमाऊं में छः ज़िले हैं और याद रखना इन छः ज़िलों में जो अंग्रेज़ों के समय में कुमाऊं क्षेत्र में 19 परगने और 125 पट्टियाँ थी। जो पट्टियाँ ये होता है जैसे कि गाइज अभी पटवारी ये पट्टियों में बटे रहते हैं, स्पेशली जो पट्टियाँ होती हैं अलग अलग नाम इनके होते हैं। और गढ़वाल मंडल में जो है गाइज सात ज़िले हैं, ठीक है। तो सात ज़िलों में जो है अंग्रेज़ों के समय में गढ़वाल क्षेत्र में ग्यारह परगने और लगभग छियासी पट्टियाँ थीं। तो ये बातें याद रखना, अंग्रेज़ों के समय की हम लोग बात कर रहे हैं, ठीक है ना। इसके अलावा गाइस थोड़ा सा हम यहाँ पर बुरांस की ही बात कर लेते हैं। जो राज्य वृक्ष बुरांस है, बुरांस के अत्यधिक अवैध कटान के कारण उसे उन्नीस सौ चौहत्तर में 1974 में संरक्षित वृक्ष घोषित किया गया। ये बात पहले भी हमने पढ़ी, ठीक है ना, याद रखना। इसके अलावा जो है गाइज वर्ष अठारह सौ चौहत्तर में जो लागू राजस्व पुलिस व्यवस्था है, वर्तमान में उत्तराखंड के लगभग इकसठ प्रतिशत भाग में ये अभी भी है। 1874 में स्टार्ट हुई थी। अंग्रेज़ों ने जो है गाइज जो कमिश्नर का कार्यकाल उत्तराखंड के इतिहास में पढ़ेंगे, वहाँ पे ये बात हम पढ़ेंगे, उन्हें लगता था कि जो पहाड़ की जनता है ये बहुत सीधी सादी है और इसलिए जो है उन्होंने यहाँ पर पुलिस व्यवस्था ना करके राजस्व व्यवस्था को स्थापित किया था, ठीक है। आगे है मैदानी जिला, तो दो मैदानी ज़िले हैं उत्तराखंड में जो पूर्ण रूप से हैं, हरिद्वार और उधम सिंह नगर। यहाँ याद रखना कि नैनीताल और देहरादून जो है मैदानी ज़िले नहीं है, ये पहाड़ी इलाका भी इसमें शामिल है। तो गाइज विशेषकर यहाँ पर एस्पिरेंट जो है गलती कर जाते हैं, लेकिन आपको नहीं करना है। राज्य खेल जो है फुटबॉल है, ये 2011 से जो है इसे घोषणा की गई है। राज्य वाद्य यंत्र है ढोल 2015 में भंडारी समिति की सिफारिश पर राज्य वाद्य यंत्र इसे घोषित किया गया। ढोल को राजकीय फल है का फल और राजकीय फूल दिवस मनाया जाता है फूलदेई पर्व के रूप में, ठीक है ना। इसके अलावा जो है गाइज आगे हम बात करने वाले हैं नेक्स्ट पेज में।
जो गाइज महिला आयोग की जो प्रथम अध्यक्ष हैं ये संतोष चौहान है, ठीक है ना। वर्तमान में गाइज उषा नेगी न रह के अभी वर्तमान में है विजया बड़थवाल। सो गाइज जो करंट के क्वेश्चन है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं, तो इनको आपको भूलना नहीं है। इसके अलावा गाइज आप मेंशन कर लेना, राज्य के जो प्रथम निर्वाचन आयुक्त हैं वो हैं दुर्गेश नेगी। और राज्य का पहला जो साइबर थाना खुला है ये देहरादून में खुला है गाइज। 25 मार्च 2015 को राज्य का पहला जो साइबर थाना है ये देहरादून में खुला हुआ है, ठीक है। और प्रथम निर्वाचन आयुक्त तो कौन थे? तो दुर्गेश नेगी थे। इसके अलावा प्रथम मुख्य सचिव हैं अजय विक्रम सिंह। वर्तमान में जो है गाइज उत्पल कुमार सिंह हैं। और प्रथम पुलिस महानिदेशक अशोक कांत शरण थे, ठीक है। वर्तमान में जो है अनिल रतूड़ी हैं, अनिल रतूड़ी नहीं है गाइज, ठीक है। तो ये आपको बार बार चेक करते हुए चलना है वर्तमान वाला। अभी अनिल रतूड़ी जो है गाइज ये चेंज हो चुके हैं, तो इसको आपको जो है चेंज कर लेना है। वर्तमान पुलिस महानिदेशक अभी हम मुझे आगे याद आएगा तो मैं आपको बता दूंगा। थोड़ा सा नाम मुझे याद है लेकिन ज़ुबान पर नहीं ला पा रहे हैं, जल्दी ही जैसे याद आएगा। अशोक कुछ नाम है उनका, ठीक है ना, अशोक सिंह है या कुछ ऐसे नाम है, तो आप उसको एक बार रीचेक ज़रूर कर लीजिएगा। वर्तमान में जो पुलिस महानिदेशक हैं अशोक सिंह हैं या कुछ ऐसे ही हैं, ठीक है। अच्छा, इसके अलावा जो गाइज ना कुछ इम्पोर्टेंट जो क्वेश्चन हैं वो आपको हम अभी बता देते हैं यहीं पर, क्योंकि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट है। तो उत्तराखंड की जो पहली महिला कुलपति हैं ये हैं सुशीला डोभाल, याद रखना। और राज्य में जो आपातकालीन सेवा यानी कि जो वन जीरो एट एक सौ आठ सेवा है ये शुरू हुई थी पंद्रह मई 2008 को, ठीक है ना। पंद्रह मई 2008 को आपातकालीन सेवा जो है ये स्टार्ट हुई थी। गाइज नोट्स में आप ज़रूर इसे लिख लेना। राज्य तितली है ये है गाइज कॉमन पीकॉक, और इसे 2016 में घोषित किया गया है। कॉमन पीकॉक को वर्ष 2016 में क्या किया गया है, घोषित किया गया है कॉमन पीकॉक को राज्य तितली। इसके अलावा राज्य स्तरीय जो आपातकालीन टोल फ्री नंबर है गाइज वन जीरो सेवन जीरो है, ठीक है। वन जीरो सेवन जीरो जो है ये आपातकालीन टोल फ्री नंबर है। इसके अलावा जो है उत्तराखंड की जो पहली महिला आईएएस हैं, महिला जो पहली आईएएस हैं ये ज्योति राव पांडे हैं, ठीक है। और उत्तराखंड की पहली महिला मेजर जो हैं माया टमटा हैं। आईएएस हैं ज्योति राव पांडे और मेजर हैं पहली महिला मेजर माया टमटा। इसके अलावा गाइज जो उत्तराखंड है ना, उत्तराखंड से जेल जाने वाली पहली महिला हैं दुर्गा देवी। कमिश्नर के कार्यकाल में हम लोग पढ़ेंगे इनको, जंगलों को आग लगाने के आरोप में लगभग एक महीने जेल डाला गया था। तो ये सोमेश्वर की दुर्गा देवी हैं, सोमेश्वर में रहती थी। राज्य गठन के बाद की जो पहला, पहली महिला एमपी हैं, यानी कि लोकसभा सांसद हैं, वो है माला राज लक्ष्मी शाह, ठीक है। अच्छा, इसके अलावा जो और पॉइंट इंपॉर्टेंट हैं, जो महिला हेल्पलाइन नंबर है 112 है राज्य में, वन वन टू, ठीक है ना। और उत्तराखंड की जो पहली वित्त मंत्री रही हैं गाइज, ये अभी हाल ही में क्वेश्चन बन सकता है आगे एग्जाम में, तो गाइज ये थी इंदिरा हृदयेश, ठीक है ना। हल्द्वानी विधानसभा सीट से ये अभी नेता प्रतिपक्ष भी रही थी, हाल ही में इनका निधन हो चुका है गाइज। उत्तराखंड आंदोलन के दौरान सीबीआई मुकदमा झेलने वाली राज्य की जो पहली महिला हैं, सीबीआई मुकदमा झेलने वाली पहली जो महिला हैं सुभाषिनी बर्तवाल हैं, ठीक है ना। और उत्तराखंड से संबंधित जो वेबसाइट है, ये मैंने आपको पहले भी बताया कि W W dot Uttarakhand dot O R G है। चार मई 2001 को जो है ये वेबसाइट को लॉन्च किया गया, ठीक है ना। इसके अलावा गाइज एक और पॉइंट जो हमारे काफ़ी इम्पोर्टेंट होगा, तो उत्तराखंड का जो राज्य गीत है ना, उत्तराखंड का जो राज्य गीत है ये है उत्तराखंड देवभूमि मातृभूमि सत सत वंदन अभिनंदन। इसको 2016 में घोषित किया गया है राज्य गीत। इसको जो आवाज़ दी है नरेंद्र सिंह नेगी ने इसको गाया है, लेकिन इसको लिखा किसने है, तो गाइज इसको लिखा है हेमंत बिष्ट ने। तो गाइज ये सारे जो पॉइंट थे ना, ये वन लाइनर के तौर पे थे, लेकिन आपके एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इम्पोर्टेंट ये थे, इसलिए गाइज़ लेक्चर लंबा हुआ, लेकिन एग्ज़ाम आपको करेक्ट करना है तो गाइज़ इसलिए जो है आपको नोट्स भी वीडियो लेक्चर के साथ में बनाने पड़ेंगे, ठीक है। जब प्रैक्टिस सेट करेंगे तब आपको आकलन कर सकते हैं कि आपको कितना आया, लेकिन आपको अभी नोट्स बनाने हैं, वीडियो लेक्चर को बार-बार देखना है, एक बार में समझ में नहीं आता तो दोबारा आप वीडियो लेक्चर को ज़रूर देख के अपने डाउट को क्लियर कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट पार्ट में गाइज उत्तराखंड का जो है भौगोलिक स्ट्रक्चर की मैं आपको बात करूंगा, लेकिन अभी कुछ पॉइंट अभी ऐसे ही इंपॉर्टेंट होंगे, उनको कवर करेंगे, ठीक है। उसके बाद में जो नेक्स्ट लेक्चर आएगा हमारा, लगभग लगभग तीसरा लेक्चर उत्तराखंड ग्लोब पर जो विस्तार है, यानी कि भौगोलिक विस्तार की बात कर लेंगे हम, भौगोलिक संरचना यानी कि Geography ऑफ जो उत्तराखंड है, ज्योग्राफिकल स्ट्रक्चर ऑफ उत्तराखंड को, उसको स्टार्ट करेंगे हम पार्ट थ्री में, ठीक है। तो गाइज वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ इसे आप शेयर ज़रूर करें, कमेंट के माध्यम से आप अपनी बात हम तक पहुंचा सकते हैं। और अगर अगर दूसरे सब्जेक्ट भी आपको पढ़ने हैं तो आप हमारे प्लेलिस्ट में ज़रूर जाइए, वहाँ पर आपके लिए अलग-अलग सब्जेक्टों को सीरियल वाइज वहाँ पर सेट किया गया है। Thank you guys.